दोस्तों, अड़सठ हज़ार पाँच सौ पदों पे होने वाली सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2018 जो कि 12 मार्च को होनी है, अब काफ़ी नज़दीक आ चुकी है। आपके पास सात दिनों का समय है। इस समय आप इंटेंसिव स्टडी करते हैं, कुछ सेलेक्टेड पोर्शन को दोहरा के याद कर लेते हैं ताकि आपके नज़र पे चढ़ी रहे। तो इस परीक्षा में कैसे अच्छे अंक आएँ और कैसे पढ़ें, इस पर प्रकाश डालते हुए एक वीडियो आपके लिए प्रस्तुत है। तो आइए कुछ मुख्य बिंदुओं पर विचार कर लें। हमारे सामने जो समस्या है वो कैसे लाएँ अच्छे अंक, यानी वो कौन से तरीके अपनाएँ कि अंक अच्छे आएँ, इस पर विचार करेंगे हम। एक एक कर सभी बिंदुओं को देखते हैं। सर्वप्रथम हम सिलेबस देखें। ये आपका सामने सिलेबस है। परीक्षा का समय तीन घंटे यानी 180 मिनट, पूर्णांक 150, प्रश्नों की संख्या 150 यानी प्रति क्वेश्चन एक अंक। इसमें आप देख सकते हैं हिंदी अंग्रेजी से पूछे जाने वाले जो सवाल हैं उन पर 40 सवाल पूछे जाएंगे, चाहे इसे आप 40 अंक कह सकते हैं। विज्ञान 10 अंक अंकों का 10 सवाल होगा, गणित 20 अंक के हैं, पर्यावरण शिक्षण कौशल बाल मनोविज्ञान दस दस अंकों के, सामान्य ज्ञान 30 अंक के हैं, तार्किक ज्ञान 5 अंक, सूचना तकनीक 5 अंक और जीवन कौशल 10 अंकों के। ये पूरा पोर्शन है, ध्यान से देखने से। अब जो हमारी रणनीति होगी वो इस लक्ष्य एंड टारगेट को पाने के लिए होगी। जो टारगेट पाने में जो समस्याएं आएंगी उनको हल करते हुए हम इसे हासिल करेंगे। पहला जो समस्या हमारे सामने समय प्रबंधन का, क्या इस परीक्षा के दौरान टाइम कंज्यूमिंग जैसे फैक्टर क्या हमारे समक्ष उपस्थित होंगे, तो इस पे विचार करते हैं। चलिए सबसे पहले हम उन पोर्शन को लेंगे सिलेबस के कि जिनको हल करने के दौरान आपके समय अधिक लगेंगे। तो सर इसमें सबसे अधिक जो भाग है वो 20 अंक, गणित के जो 20 प्रश्न हैं उन पे खपत होने वाले हैं। हिंदी अंग्रेजी के जो अपठित पोर्शन unseen पैसेज, उस पर कुल आपके 10 या 15 मान लीजिए लगभग ये क्वेश्चन आएंगे, और तार्किक ज्ञान के 5, कुल 35 प्रश्न होते हैं। और हम समय लगभग 2 मिनट मान लें प्रति प्रश्न, तो आपके 70 मिनट इन 35 क्वेश्चनों में खपत होने वाले हैं। तो देखिए अब कुल आपके समय जो आपके पास जो समय है वो 180 मिनट है और इसमें 70 घटाते हैं तो 110 बचता है, और शेष 150 प्रश्नों में से 35 निकाल दें तो 115 क्वेश्चन बच जाएंगे। यानी कि आपके पास एक समय 110 मिनट है और जो प्रश्न बचते हैं वो 115 क्वेश्चन है। तो आप देख सकते हैं कि प्रति क्वेश्चन आपके पास एक मिनट से भी कम समय बच रहे हैं। अर्थात थोड़ा सा तो ध्यान देना पड़ेगा समय की तरफ भी, अर्थात समय का भी ध्यान रखना पड़ेगा हमें।
कठिन प्रश्न, इसके लिए क्या ज़रूरी है कि कठिन प्रश्नों पे आप अनावश्यक समय न गंवाएँ। आप जो भी आसान या सरल प्रश्न आते हैं, उन्हें हल करते हुए आगे बढ़ते चलें। अब दूसरा भाग जो हमारा आता है वो सिलेबस का पूर्ण न होना। जो आप सिलेबस अब ध्यान से देखें तो ऐसे ऐसे प्रश्न हो सकता है आपके पास उसकी स्टडी मटेरियल ना हो तो उसकी चिंता न करें। आपको पासिंग मार्क यानी सड़सठ जो कि दिया गया है तो लगभग अगर आप अस्सी का टारगेट लेकर चलें, यानी कि अगर आसमान छूना है तो अगर छत छूना है तो कम से कम आसमान छूने का इरादा रखें। तो कम से कम अस्सी या सौ आप लक्ष्य रखेंगे अंक पाने का तो सड़सठ या सत्तर तो पहुँच ही जाएँगे। तो हम ये मानते हुए चल रहे हैं कि सिलेबस पूर्ण हो सकता है बहुत लोगों के ना हो, और इस प्रतियोगिता में आप तो आपको पता होगा कि प्रतियोगियों की संख्या काफ़ी कम है, अतः काफ़ी आसान परीक्षा एक तरह से साबित होने जा रही है। तो सिलेबस का पूर्ण न होना ये जो समस्या है, इसमें सिलेबस के दस खंड से दस खंड से 150 क्वेश्चन आने हैं। हो सकता है बहुत ऐसे प्रश्न होंगे जिनके बारे में आपको जानकारी ना हो, क्योंकि सिलेबस काफ़ी विस्तृत है और जो स्टडी मटेरियल भी आपके पास कुछ हो सकता है ना उपलब्ध हो पाए, तो जो भी आपके पास अवेलेबल है उसी का आप यूज करें, ठीक से यूज करें। अन्य बातों में जो आपके समक्ष आएगी, ये प्रश्न लिखित होना है, एक अंक के होना है, इसमें विकल्प यानी ऑप्शन कोई नहीं होगा। चार ऑप्शन जैसे विकल्पी बहुविकल्पी प्रश्नों मिलते हैं वैसे आपको नहीं मिलने वाले हैं। तो आपके सामने समस्या है कि हम इसका क्या क्या उत्तर लिखें, और जो भी लिखें सच लिखें, सही लिखें, ठीक से लिखें। उत्तर लिखने में अक्सर भ्रम की स्थिति पैदा होती रहेगी, और शुद्ध लेखन, जो भी लिखें शुद्ध रहे, ये सब समस्याएँ हैं। और पासिंग मार्क्स सड़सठ चूँकि दुविधा है, फिलहाल आप मान के ही चलें कि आपको लाना है, तो सत्तर टारगेट अपना रखें अस्सी का। आपके पक्ष में जो सबसे बड़ी बात आती है वो कि पद के सापेक्ष दुगने से भी कम प्रतियोगी हैं, यानी एक पद पे दो भी नहीं प्रतियोगी हैं, यानी काफ़ी आसान आपके लिए बनने जा रही है यह। बस ज़रूरत क्या है, कुछ सुझाव पे विचार कर लें। आप जो भी पढ़ें सिलेबस के हिसाब से पढ़ें, पहली बात, ताकि आप अनावश्यक इधर उधर न भटकें। जो सिलेबस में दिया हुआ है, जो भी प्रश्न या जो भी पोर्शन जो भी है उसी से संबंधित प्रश्न आप पढ़ें, अनावश्यक न पढ़ें। जो आपके पास अवेलेबल है उसको ठीक से अध्ययन करें, उसका जो भी पाठ्य सामग्री आपके पास मिल जाए उसे ठीक से पढ़ें। उन प्रश्नों को पहले हल करें जिनके उत्तर आपको अच्छे से आते हैं। उन प्रश्नों पे जिन पे आप पूरी तरह से आश्वस्त हों कि इसका उत्तर होगा, उसे आप पहले हल करें।
इसमें सबसे ज़्यादा जो प्रश्न आने हैं लगभग परिभाषा के आने हैं कि ये परिभाषा किसकी है या इस पुस्तक के लेखक कौन है या घटनाक्रम से संबंधित, ताकि ये चीज़ कब घटित हुआ, किस तारीख को हुआ, किस सन में हुआ, इस पर ज़्यादातर प्रश्न आएँगे तो आप इसको भी ठीक से तैयार कर लेंगे। और इसमें एक फ़ायदा आपको ये भी कि इससे वस्तुनिष्ठता ज़्यादा रहेगी, यानी आपको भटकने का चांसेस इसमें कम होगा। जो भी प्रश्न के उत्तर होंगे एक होंगे और वही ओनली वन उत्तर वही होगा। परीक्षा में जानते ही यहाँ कोई परीक्षा उसमें सरल प्रश्न भी होते हैं, मध्यम भी होते हैं, कठिन भी होते हैं। तो आप सरल प्रश्न तो आराम से कर लेंगे, कुछ मध्यम वाले हैं, कुछ क्वेश्चन का थोड़ा सा और हिम्मत कर लें तो वो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। हो सकता है लक्ष्य को पाने में आसानी रहे आपको। अतः थोड़ा सा अधिक परिश्रम का जो समय है, थोड़ा मेहनत कर दें आप, जिससे सफलता आपकी सुनिश्चित हो जाए। और तनाव मुक्त रहे, इसमें कोई बहुत टेंशन लेके न रहें, आप बेफिक्र होकर परीक्षा दें। इस परीक्षा में सफलता की संभावना बहुत अधिक है, क्योंकि हमें लग रही है शायद ही ये ऐसी परीक्षा है कि जिसमें इतने कम प्रतियोगी हैं सीट की अपेक्षा, पद की अपेक्षा। और शिक्षा मित्र बंधुओं को लिए को बहुत अच्छ, के लिए बहुत राहत रहेगी, क्योंकि उन्हें 25 अंक वेटेज जो मिलने हैं, तो कुल मिला जुला के जो लड़ाई रहेगी वो बीटीसी और d el ed बंधुओं के लिए रहेगी। तो अपनी तैयारी को और अधिक तेज करें। आप सभी को परीक्षा में सफलता की अग्रिम शुभकामनाएं। हमारे और सब्जेक्ट पे वीडियो जो बाकी हैं आते रहेंगे, आप सब्सक्राइब कर, कर जुड़े रहें ताकि अन्य वीडियो भी आप देख सकें। अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार और साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।